दोस्तों हम फिर से लेकर हाजिर हैं आपके लिए GS World की ये बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त टेस्ट सीरीज आपके आने वाले एग्जाम UPPSC RO ARO prelims 2024 के लिए इंडियन पॉलिटी की टेस्ट सीरीज है साथियों। इंडियन पॉलिटी के साथ साथ यूपी स्पेशल से भी इसमें प्रश्न है और वही के वही प्रश्न रखे हैं, जैसा कि मैं पहले वीडियो में बताया था कि जो करंट मुद्दे हैं उन्हीं करंट मुद्दों से जोड़कर प्रश्न बनाया गया है क्वेश्चन आने के ट्रेंड के हिसाब से। साथियों इसका पहला पार्ट हम लोग कर लिए हैं, ये टेस्ट सीरीज का पहला पार्ट हम लोग कर लिए हैं। पहले पार्ट में साथियों मैंने बताया था इसमें 150 प्रश्नों की टेस्ट सीरीज है और 150 प्रश्नों में साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर जो है 75 यानी आधा कर लिया था, जो कि इसमें सारे के सारे कंसेप्चुअल प्रश्न थे। अगर आप लोग वीडियो को नहीं देखे हैं मेरे भाई तो प्लीज आप लोग जाकर प्लेलिस्ट में RO ARO की इस वीडियो को देखें। आज हम लोग अब इसका सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं जो क्वेश्चन नंबर 76 से लेकर 150 तक होगा। साथियों बहुत ही जबरदस्त है, आपको यहाँ सारे के सारे लगभग फैक्चुअल टाइप के प्रश्न मिलेंगे। यूपी स्पेशल से जो करंट से रिलेटेड हैं, इंडियन पॉलिटी से खास करके इस साल चुनाव हुआ है तो इंडियन पॉलिटी को आप मजबूती से देखेंगे। तो साथियों एक से बढ़कर एक प्रश्न है, आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और अपने आप को अंदाजिए कि अगर हम बैठेंगे, क्योंकि आपके पास बहुत कम समय है और उस समय में आप बेहतरीन चीजों को पढ़ेंगे। साथियों जैसा कि मालूम है RO ARO का री एग्जाम होने वाला है। जब कोई री एग्जाम होता है तो उसका लेवल अच्छा खासा होता है, तो अच्छे खासे लेवल के एग्जाम देने के लिए हमें अच्छी खासी तैयारी, बेहतरीन चीजों का कंटेंट, बेहतरीन कंटेंट को हमें पढ़ना चाहिए। तो चले हम लोग देखते हैं हमारा ये जो क्वेश्चन नंबर 76 है। तो साथियों ये क्वेश्चन नंबर जो 56 है, पिछले वीडियो में हमने इसको गलती से बता दिया था, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी। अंतरधार्मिक विवाह को मान्यता देने वाला विशेष विवाह अधिनियम कब पारित किया गया था? तो साथियों ये 1954 में पारित किया गया था। विकल्प नंबर बी साथियों ये आपका जो है उत्तर सही होगा, हमने सी बता दिया था, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी साथियों। तो विशेष विवाह अधिनियम जिसे इंग्लिश में कहा जाता है स्पेशल मैरिज एक्ट, जानते हैं अपने देश में विभिन्न धर्म के लोग हैं, विभिन्न जाति के लोग हैं, इनके बीच अगर विवाह होगा तो ये समस्या को सॉल्व करने के लिए कोई जबरदस्ती धर्म परिवर्तन न करा सके, कोई जाति अपने दूसरे जाति में कन्वर्ट करने के लिए फोर्स ना करे, तो इन समस्या से निपटने के लिए यह स्पेशल मैरिज एक्ट लाया गया था 1954 में। और साथियों ये क्वेश्चन नंबर 57 जो ये 57 है, थोड़ी सी गलती यहाँ पर हुई थी, हालांकि मैं बोला था सही लेकिन गलती से टिक बी को कर दिया। पेशा अधिनियम आप लोग जानते हैं 1996 में जो आया था, इसके समिति की सिफारिश को लागू किया गया था। तो किस समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था? तो दिलीप सिंह भूरिया की समिति, मतलब ये समिति के सिफारिश पर इसे लागू किया गया था। दिलीप सिंह भूरिया एक एसटी के नेता, एसटी सांसद थे, तो इन्हीं के अध्यक्षता में ये एक समिति गठित की गई थी। यही समिति ने 1994 में ये समिति गठित की गई थी और 1995 में इस समिति ने अपना जो है रिपोर्ट दिया और 1996 में पेसा एक्ट लागू हुआ। पेसा एक्ट क्या था कि जनजातियों के बीच जो है ये पंचायती जो सिस्टम है वो बेहतरीन तरीके से लागू करने के लिए। तो विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे। तो साथियों हम लोग आ गए क्वेश्चन नंबर 76 पे। इसमें क्या कह रहा है? कह रहा है भारतीय संविधान में गैर संघीय विशेषताओं में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है। यानी ऐसे हमें प्रावधान को बताना है, ऐसी गैर संघीय विशेषताओं को बताना है जो इसमें शामिल हैं। तो साथियों यहाँ पर जो स्वतंत्र न्यायपालिका, ये तो संघीय मामला है, ये तो है, और संविधान की कठोरता ये भी तो संघीय मामला है, और गैर संघीय मामला हमसे पूछा है, गैर संघीय विशेषता, तो संविधान का लचीलापन ये गैर संघीय विशेषताओं में शामिल है। तो विकल्प नंबर 76 का आपका उत्तर यही हो जाएगा। और संघीय मामले में ये द्विसदनीयता होता है, जैसे अपने यहाँ द्विसदनीयता है, ये भी है। तो विकल्प नंबर सी आपका उत्तर हो जाएगा, गैर संघीय विशेषताओं में यही है। 77 को हम लोग देख लें। 77 में हमसे क्या पूछा जा रहा है? भारत के संविधान की 7वीं अनुसूची के तहत पुलिस और लोक व्यवस्था, 7वीं अनुसूची के तहत पुलिस और लोक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस सूची का विषय है? तो आप लोग जानते हैं साथियों, 7वीं अनुसूची में जो है ये जो है संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची का ये प्रावधान है। संघ सूची में केंद्र किस पर कानून बनाएगा वो संघ सूची, और राज्य सूची में राज्य विधानमंडल कौन किस पर कानून बनाएगा उस पे, और समवर्ती सूची में जो दोनों बनाते हैं। तो यहाँ पर जो पुलिस और लोक व्यवस्था पूछा है यह किस सूची का विषय है? तो साथियों यह राज्य सूची का विषय है। पुलिस के सिलसिले में और लोक व्यवस्था यानी पब्लिक मैनेजमेंट के में जो कानून बनाया जाता है इससे रिलेटेड यह राज्य सूची का विषय है, इस पर राज्य कानून बनाता है। 77 का उत्तर आपका बी हो जाएगा। आगे चले हम लोग 78 में। तो 78 में साथियों क्या है हमारा, देखें एक सवाल थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, इसके बाद सारे के सारे फैक्चुअल प्रश्न है। थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग जरूर गौर करिए, क्योंकि ऐसे प्रश्न एकाक मिल जाते हैं आपको डिस्टर्ब करने के लिए, लेकिन डिस्टर्ब ना होइएगा आप लोग, आपको तनाव देने के लिए एक आध दो प्रश्न बीच बीच में ऐसे डालते रहते हैं। तो देखें, भारतीय संविधान में केंद्र और राज्य में निहित शक्तियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो साथियों संसद न केवल, देखो बहुत अच्छा प्रश्न है, जो संसद कानून बनाता है वह भारतीय नागरिकों को, जो भारत में नागरिक रह रहे हैं उनके साथ साथ जो भारतीय नागरिक विदेश में रह रहे हैं उन पर भी लागू होती है। तो दुनिया भर के सभी भारतीय नागरिकों पर लागू होता है, वो चाहे भारत में रहे या बाहर रहे, बस भारतीय नागरिक रहते, ये बात सच है।
और जो राज्य कानून बनाता है तो राज्य के बाहर वो लागू नहीं होता है, एक कंडीशन लागू होता है जब तक कि राज्य उस विषय के बीच समानता न हो, राज्य और उस विषय के बीच समानता न हो। तो ये दोनों बातें सही हैं बिल्कुल। तो आपका उत्तर यहाँ सी हो जाएगा, 1 और 2 दोनों सही हैं, 78 का सी हो जाएगा। तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर 79 देखते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कह रहा है कि मूल संविधान में अनुच्छेद 19 स्वतंत्रता का अधिकार के तहत कितनी स्वतंत्रताओं की गारंटी दी गई थी। तो ये आज के नहीं, मूल संविधान जब संविधान बना था उस समय की बात कर रहा है। उस समय स्वतंत्रता का अधिकार में कुल कितनी स्वतंत्रताओं की गारंटी दी गई थी। तो साथियों याद रखिए कुल 7 गारंटी दी गई थी, 7 प्रकार की। अनुच्छेद 19 ये जो क्लास 1 में जो दिए गए थे तो वो कुल 7 थे, हालांकि इस समय 6 हैं। तो 7वां जो था साथियों संपत्ति का अधिकार था, तो इस समय वो 44वें संविधान संशोधन के माध्यम से निकाल दिया गया। तो मूल संविधान में कुल 7 था, इस समय 6 है। तो उत्तर आपका मूल संविधान से पूछा है तो 7 हो जाएगा। नंबर 80 में आपसे क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा टैक्स, निम्नलिखित में से कौन सा टैक्स राज्य सरकार के द्वारा नहीं लगाया जाता है। तो याद रखिए राज्य सरकार के द्वारा नहीं लगाया जाता है, कौन सा नहीं लगाया जाता है, संपदा शुल्क नहीं लगाया जाता है। विकल्प नंबर ये आपका उत्तर हो जाएगा। संपदा शुल्क जो है यह केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है, बाकी ये जो तीनों हैं ये राज्य सरकार के द्वारा लगाए जाते हैं। आगे हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर 81 में, 81 में क्या पूछा जा रहा है, देखें 81 में क्या पूछ रहे हैं, अनुच्छेद 78 के तहत निम्नलिखित में से कौन सा मंत्री परिषद के सभी निर्णयों के बारे में राष्ट्रपति को सूचित करेगा। तो साथियों प्रधानमंत्री, अनुच्छेद 78 में कहा गया है कि प्रधानमंत्री जो है मंत्री परिषद संबंधी जो निर्णय होगा वो राष्ट्रपति को सूचित करेंगे। विकल्प नंबर आपका बी हो जाएगा, 81 का बी हो जाएगा। अनुच्छेद 78 में ये प्रावधान दिया है। आगे देखें हम लोग 82 में, तो 82 में क्या है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत, उस अनुच्छेद का नाम बताओ जिसके अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट मौलिक क्षेत्राधिकार का वर्णन किया गया है। तो मौलिक ये अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक क्षेत्राधिकार का वर्णन किया गया है, इसके बारे में आप लोग बताओ किस अनुच्छेद में है ये साथियों। तो 82 का उत्तर आपका ए हो जाएगा, अनुच्छेद 131 में साथियों सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक क्षेत्राधिकार का वर्णन किया गया है। जबकि अनुच्छेद 132 हो गया, 133, 134, 136, इसके तो अपीली क्षेत्राधिकार का वर्णन किया गया है। तो यहाँ मौलिक क्षेत्राधिकार की बात है, इस पर ध्यान रखिएगा, यही आपका की पॉइंट है। अपीली रहेगा तो ये नहीं होगा तब, तो ये मौलिक में आएगा। आगे देखें 83 में, तो 83 में हमसे क्या पूछ रहे हैं, संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो संविधान के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं कथनों पर हमें विचार करके सही उत्तर देना है। तो चले हम लोग दें। पहला वाला अगर हम पढ़ते हैं तो पहला क्या कह रहा है, संविधान उस बुनियादी नियमों का समूह है। यस, इतना तो बात सही है। उस बुनियादी यानी एक मूलभूत नियमों, बुनियादी नियमों का समूह है जो समाज के सदस्यों में एक न्यूनतम समन्वय और विश्वास बनाए रखा है। यस साथियों, ये संविधान के बारे में ये बिल्कुल सही बात कहा है, आप लोग समझ रहे होंगे इस बात को। और समाज में शक्ति के मूल वितरण को स्पष्ट करता है। यस, दोनों के दोनों बातें सही हैं। यह संविधान के बारे में समाज में शक्ति के मूल वितरण को स्पष्ट कर रहा है। तो यहाँ पर उत्तर आपका सी हो जाएगा। दोनों के दोनों बातें संविधान के परिप्रेक्ष्य में सही हैं। आगे हम लोग अगर देखें 84 में, तो इस 84 में क्या बात हमसे कहा है, पूछी जा रही है। संघ की कार्यकारी शक्ति, संघ की कार्यकारी शक्ति निम्नलिखित में से किसमें निहित है? तो साथियों राष्ट्रपति में निहित है। विकल्प नंबर आपका सी हो जाएगा। संघ की कार्यकारी शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। कैसे? कि राष्ट्रपति प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से यह शासन करता है, अपनी शक्ति का प्रयोग करता है। तो विकल्प नंबर सी आपका ये राष्ट्रपति हो जाएगा। जब भी आपसे पूछे संघ की कार्यकारी शक्ति किसमें है, ये बहुत एग्जाम में पूछा गया है, ये तो राष्ट्रपति हैं। आगे देखें हम लोग 85 में क्या पूछा जा रहा है। तो 85 में साथियों हमसे पूछ रहे हैं, थोड़ा सा हम इसको बड़ा कर दें। 85 में हमसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा दबाव समूह की विशेषता है। दबाव समूह साथियों ऐसा समूह होता है जो अपने स्वार्थ पर काम करता है, अपनी बात मनवाने के लिए सरकार पर दबाव डालता है। तो दबाव समूह साथियों जानते हैं, इसमें कह रहा है कि प्रत्यक्ष रूप से सरकार की नीतियों का प्रचार करते हैं। तो साथियों वोट मांगने के लिए सरकार की नीतियों का प्रचार नहीं करता है। जैसे सरकार ने अभी जो किसान आंदोलन था तो किस सरकार ने 3 कानून बना दिया, तो किसान जो समूह थे, जो किसान संगठन के, वो लोग घूम घूम कर बताए देखो मोदी जी हम लोगों के खिलाफ ये कानून बनाए हैं, तुम लोग बाहर निकलो, आओ आंदोलन करो। यानी मोदी जी की नीतियां जो होती है, यानी सरकार की नीतियों का प्रचार करते हैं, अपने लोगों में बताते हैं। और दबाव समूह के जो सदस्यता होती है वो ऐच्छिक होती है, यानी ये फोर्सेबल नहीं होती है, किसी को जबरदस्ती नहीं सदस्यता ग्रहण कराया जाता है, लोगों की इच्छा होती है तो लोग इसके ग्रहण करते हैं। तो ये दोनों बातें सही हैं यहाँ पर। तो यहाँ जो नीतियों का प्रचार लिखा है तो ये मत सोचना वो वोट मांगने वाला प्रचार, सरकार की जो गलत नीतियां होती हैं, गलत गलत हम नहीं कह सकते, लेकिन जो समूहों को अच्छा नहीं लगता उसका प्रचार करके लोगों को बताते हैं, तो यही है। तो यहाँ दोनों के दोनों बातें 85 का सही हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा आपका दबाव समूह के संदर्भ में। 86 अगर हम लोग देखें तो 86 में साथियों हमसे क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत के एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है? यह साथियों बहुत ही गजब का सवाल, प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष वाली बात कही गई है। तो यहाँ कह रहा है ऐसी चार बातों में से कौन सी ऐसी बातें हैं जो धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में सही बात बता रहा है। धर्मनिरपेक्ष राज्य का रूप मतलब यही होता है साथियों, संविधान की प्रस्तावना में बात की गई है। विकल्प नंबर बी आप लोग जानते होंगे इसके बारे में, यह मूल संविधान में नहीं था लेकिन 42वां संविधान संशोधन में यह जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था 42वां संविधान संशोधन में साथियों? सपा जोड़ा गया था। आप लोग जानते हैं समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, तो यही जोड़ा गया था। आगे देखें हम लोग 87 में उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने किस वाद में यानी किस केस में, किस मामले में कहा है कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है? तो साथियों जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, तो बेरूबाड़ी संघ मामले में बताया था कि संविधान ये जो प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है और इसमें संशोधन भी नहीं किया जा सकता। तो ये जो केस हुआ था साथियों 1960 में केस हुआ था, ये 1960 में ये बेरूबाड़ी संघ मामला हुआ था। तो इसमें कहा गया था नहीं है। फिर उसके बाद जो अपना निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने पलट दिया, कहा कि भाई अगर ये संशोधन इसमें नहीं होगा तो इसकी प्रस्तावना की प्रासंगिकता खत्म हो जाएगी। तो फिर वहां उन्होंने क्लियर किया आगे चलकर कि हाँ भाई ये संविधान प्रस्तावना, ये प्रस्तावना संविधान का भाग है और इसमें संशोधन भी किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो है आपका उत्तर ये हो जाएगा, इसी में केवल कहा है कि भाग नहीं है। आगे देखें हम लोग 87 का हमारा हो गया, 88 का देखते हैं। तो 88 में हमसे क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और विचार कर कर हमें जो है सही कथन का चयन कीजिए, सही उत्तर का। तो साथियों सही उत्तर का हमें एकदम अच्छे से जवाब देना है, इससे पहले हमको पढ़ना पड़ेगा। तो क्या है यहाँ पर साथियों, ये देखिए केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण जिसे हम लोग कैट कहते हैं, CAT के सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नामित एक विशेष समिति की अनुशंसाओं पर होती है। तो साथियों ये बिल्कुल गलत है, यह जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक नामित समिति होती है, उसके द्वारा ये जो वो समिति जिसे नामित करती है यानी राष्ट्रपति द्वारा नामित नहीं होती है, यह सुप्रीम कोर्ट यानी मुख्य न्यायाधीश के द्वारा नामित होती है। तो ये बात हमारी गलत हो गई पहली वाली। दूसरी वाली जब पढ़ेंगे तो इसमें क्या कह रहा है कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की नियुक्ति भारत के रक्षा मंत्री करते हैं। तो साथियों यहाँ ये भी बात गलत हो गई, क्योंकि यहाँ प्रधानमंत्री के अध्यक्षता वाली जो एक हमारी जानते हैं प्रधानमंत्री का जो जो मंत्रिमंडल होती है उसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और मंत्रिमंडल की एक समिति होती है राष्ट्रीय सुरक्षा समिति। तो राष्ट्रीय सुरक्षा समिति ही जो है सुरक्षा सलाहकार की नियुक्ति करती है। तो ये राजनाथ सिंह नहीं करेंगे रक्षा मंत्री, ये सुरक्षा सलाहकार यानी भारत के राष्ट्रीय सुरक्षाकार सलाह की नियुक्ति कौन करेगा साथियों? ये राष्ट्रीय सुरक्षा ये नियुक्ति करती मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति, उसका नाम है नियुक्ति समिति। तो ये भी गलत हो गया, आपका उत्तर यहाँ ये हो जाएगा, सॉरी बी हो जाएगा। न तो एक सही है न तो दो सही है, कोई सही नहीं है दिए हुए कथनों में। आगे हम लोग देखें 89 में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो चलो हम लोग विचार कर रहे हैं और विचार करके हमें गलत को बताना है। यहाँ थोड़ा सा सावधान रहिएगा, नहीं तो फिसल जाएंगे, आता हुआ प्रश्न को गलत करके आएंगे आप लोग। तो गलत कथन को बताना है, तो चले जो गलत होगा उसी को हमें बताना होगा। तो चले साथियों, भारत के संविधान ने कैबिनेट शब्द को परिभाषित नहीं किया है। यस साथियों, कैबिनेट शब्द जरूर है संविधान में, लेकिन इसको कहीं ठीक से परिभाषित नहीं किया गया है। ये बात तो बिल्कुल सच है, मतलब ये बात सच है ये, लेकिन हमें गलत बताना है। तो भारत के संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति एक समय में संसद के दोनों सदनों का सदस्य नहीं हो सकता। आप लोग ये जानते हैं, बहुत ही बच्चों जैसा सवाल है। आप लोग देखते होंगे कोई भी विधायक होता है वो सांसदीय चुन लिया जाता है तो उसे किसी एक पद से इस्तीफा देना पड़ता है, तो ऐसा होता है, आप लोग जानते हैं, बच्चों टाइप का प्रश्न है। तो दोनों बातें सही हैं, यहाँ पर कोई भी गलत नहीं है, लेकिन हमसे पूछा है कि गलत बताइए, तो साथियों यहाँ कोई गलत नहीं हो, तो उत्तर आपका सी हो जाएगा, न तो एक न ही दो, कोई गलत नहीं है, तो उत्तर सी हो जाएगा 89 का। आगे हम लोग देखें 90 का, तो 90 वाले में हमसे क्या पूछा जा रहा है, पंचायती राज के संदर्भ में। बहुत अच्छा प्रश्न, पंचायती राज के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं और उन्हीं कथनों में से सही उत्तर चुनना है हमें। तो देखें पहला वाला जब पढ़ेंगे तो 1957 में गठित बलवंत राय BR Mehta, जिसे हम लोग कहते हैं BRM Mehta, Balwant Rai Mehta समिति की सिफारिश बाद लागू किया था। यह साथियों पंचायती राज मतलब जो था वो 1957 में बलवंत राय मेहता समिति गठित हुई थी। उन्हीं समिति की सिफारिश पर ये पंचायती राज व्यवस्था को जो है वो लागू किया गया था। तो ये बात तो सही हो गई हमारी। दूसरा अगर हम लोग पढ़ते हैं, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने नागौर जिले से 2 अक्टूबर 1959 को इस व्यवस्था को लागू किया। यस साथियों, ये बात बिल्कुल सही है, उन्होंने 2 अक्टूबर राजस्थान के नागौर जिले से लागू किया था पहला, और दूसरे के बाद साथियों ये आंध्र प्रदेश से लागू किया गया था। ये दूसरी बार कहाँ से लागू किया गया था? आंध्र प्रदेश से। तो आगे देखें, दोनों बातें हमारी यहाँ सही हो गई, तो उत्तर हमारा सी हो जाएगा, 90 का सी। चले हम लोग आगे देखते हैं।
आगे देखते हैं साथियों, हमारा 91 में क्या पूछा जा रहा है। एक से बढ़कर एक प्रश्न है। ऐसे जो भी थोड़ा सा मजबूत प्रश्नों को सॉल्व करना सीख जाएगा साथियों, वही एग्जाम के नजदीक पहुंच पाता है, आपके सफलता के नजदीक पहुंचने का प्रयास वही समझ लो वही कर रहा है। क्योंकि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, जो सरल क्वेश्चन है, जो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, उनका तो लगभग सभी बच्चे कर लेंगे। जो थोड़ा सा दमदार को सॉल्व करने का, तो वही इसका मतलब वही आगे की श्रेणी में है। तो देखें 91 वाले में क्या है, 97वां संविधान संशोधन अधिनियम 2011 के संदर्भ में हमें दो कथन दिया है और उनमें से कौन सा सही है ये हमें बताना है। तो क्या कह रहा है साथियों, पहला वाला जब आप पढ़ेंगे तो इसमें क्या कह रहा है, इसने देश में सहकारी समितियों को विशेष अधिकार और सुरक्षा प्रदान की है। तो इन्होंने, यस ये बात सही है, 97वां संविधान संशोधन जो 2011 में हुआ था तो सरकारी समितियों को विशेष अधिकार और सुरक्षा दिया, यस ये बात सही है। और दूसरे के में इसके तहत अनुच्छेद 19(1)(c) में संशोधन कर सहकारी समितियों के गठन के मूल का अधिकार माना गया था। तो यस मूल अधिकार माना गया था। यस साथियों आप लोग जानते हैं, ये आप जब देखेंगे 19 वाले अनुच्छेद में तो ये बातें आपको मिलेंगी वहां, समिति बनाने का अधिकार जो है। तो ये दोनों बातें सही है, यहाँ विकल्प नंबर सी हो जाएगा 91 का आपका। बहुत अच्छा। 92 का देखते हैं। 92 में आपसे क्या पूछा जा रहा है, कौन सा अनुच्छेद सांसदों के विशेषाधिकार से संबंधित है। साथियों बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है ये। 105 अनुच्छेद 105 जो है वो सांसदों के विशेषाधिकार से संबंधित है। विशेषाधिकार का मतलब सदन से वो किसी गैर सदस्य को बाहर कर सकते हैं, सदन में जो कुछ बोलते हैं उन पर कार्रवाई नहीं हो सकती, और ऐसी ही कुछ बातों का उसमें रखा गया है। तो ये सांसदों का विशेषाधिकार है। तो ये अनुच्छेद 5 में सांसदों के विशेषाधिकार के बारे में अच्छे से दिया है, इसको आप लोग एक बार डिटेल से पढ़ लीजिएगा, आपके बहुत ही काम आ जाएगा। और साथियों चले हम लोग देखते हैं 123, तो आप यहाँ एक महत्वपूर्ण है 123 वाला जो है राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद 123 के तहत। राज्यपाल जो अध्यादेश जारी करता है साथियों वो 213 के तहत, अनुच्छेद 213 के तहत करता है। इन दोनों बातों को भी याद रखिएगा, आपको काम दे देंगे। और यहाँ जो 111 दिया है ये विधेयकों पर राष्ट्रपति जो सहमति का प्रावधान है वो दे दिया है 111 में। तो सारी बातों को मैंने बता दिया। आगे देखते हैं हम लोग 93 में।
यहाँ क्या है, किसी विशिष्ट क्षेत्र का गजब का सवाल है, ध्यान दीजिएगा। ऐसे ही सवाल आता है और बच्चे ऐसे ही सवालों को सॉल्व करने से बचते हैं, डरते हैं, सोचते हैं ये क्या आ गया। तो देखें, किसी विशिष्ट क्षेत्र के यानी किसी विशेष क्षेत्र को भारत के संविधान की 5वीं अनुसूची के अधीन लाया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा एक इसके परिणाम के सर्वोत्तम प्रतिबिंबित करता है। तो साथियों 5वीं अनुसूची में जो किसी राज्य को यानी किसी विशेष क्षेत्र को 5वीं अनुसूची में लाया जाए, 5वीं अनुसूची SC ST से संबंधित है, तो उससे संबंधित अगर लाया जाता है तो क्या होता है कि वहां की जो जनजाति लोगों की जमीनें होती हैं तो गैर जनजाति लोगों को ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। यही है इसमें जो है, अगर लाया जाएगा तो यही प्रावधान हो जाएगा। विकल्प नंबर ए आपका यही उत्तर होगा, 93 का ए हो जाएगा। आगे देखें हम लोग 94 में देखते हैं क्या है। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान में 9वीं अनुसूची को पुनः स्थापित किया गया था? बढ़िया सवाल है साथियों। तो नेहरू जी के, आप लोग जानते हैं पहला संविधान संशोधन जो हुआ था साथियों, पहला संविधान संशोधन 1951 में जो हुआ था, इसके तहत संविधान में 9वीं अनुसूची जोड़ी गई थी। क्यों जोड़ी गई थी? नेहरू जी चाहते थे भूमि सुधार कानून लाकर जमींदारी प्रथा को खत्म कर दें, तो सारे जमींदार कोर्ट पहुंच गए, देखो हमारा अधिकारों का हनन हो रहा है, तो कोर्ट ने रोक लगा दिया। तो नेहरू जी ने प्रावधान किया कि 9वीं अनुसूची बनाया। 9वीं अनुसूची में जिस विषय को डाल देंगे उसकी न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती, उसे कोर्ट में नहीं घसीटा जाएगा। तो इसलिए नेहरू जी ने ये 9वीं अनुसूची को बनाया था जो है, ये ऐसे विषयों को डालने के लिए जिसकी न्यायिक समीक्षा न हो सके। लेकिन बाद में फिर एक मामला आया जो है, उसमें कहा गया कि जो है केशवानंद भारती के पहले के जो मामले हैं उन पर नहीं होगी, लेकिन उसके बाद के जो मामले हैं उन पर न्यायिक समीक्षा, यानी जो केशवानंद भारती केस के पहले वाले हैं उन पर न्यायिक समीक्षा नहीं होगी, लेकिन उसके बाद जो है केशवानंद के बाद जो है उन पर हो सकता है। तो मैंने डिटेल से बता दिया आपको बारे में। इससे आगे देखते हैं 95 में। 95 में क्या है, कथनों पर विचार करिए और विचार करके सही उत्तर दीजिए। तो सही उत्तर कैसे देंगे? संसद निर्हरता निवारण, या निर्हरता का मतलब डिस्क्वालीफाइड, तो संसद निर्हरता निवारण अधिनियम 1959 में कई पदों को लाभ के पद के आधार पर निर्हरता से छूट देता है। तो साथियों यस, कई ऐसे पद हैं जिनको जो है मतलब जैसे कहा गया है ना कि अगर जो है मतलब कोई लाभ के पद पर है तो उसको जो है हटा दिया जाएगा, उसे लाभ का पद का मतलब छूट नहीं दिया गया। लेकिन ऐसे कई सारे जैसे विश्वविद्यालय जो कुलपति वगैरह हैं तो उनको लाभ का पद का छूट दिया गया है। तो कुछ पदों में छूट है। विकल्प नंबर ए आपका ये बात जो है सही है। जैसे तो ये सब होते हैं जैसे, और संसद में उप मुख्य उप सचेतक होते हैं, कुलपति होते हैं, इनके लिए। लाभ शब्द का, लाभ का पद जो शब्द है, लाभ का पद भारत के संविधान में भली भांति परिभाषित किया गया। नहीं साथियों, लाभ का पद क्या होगा इसको स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं किया गया है, तो ये बात आपकी गलत हो गई। तो केवल एक आपका सही होगा, बी हो जाएगा आंसर, केवल एक। आगे देखें हम लोग 96 में, तो 96 में आपसे क्या पूछ रहा है, भारत के संविधान की किस अनुसूची के अधीन जनजाति भूमि खनन के लिए निजी पक्षकारों के अंतरण अकृत और शून्य घोषित किया जा सकता है? तो किस अनुसूची के तहत ये मामले जो है शून्य घोषित किए जा सकते हैं? तो पांचवी अनुसूची के तहत, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। तो पांचवी अनुसूची के अधीन जनजाति भूमि हो गया, यानी जनजाति क्षेत्र की जो है भूमि। आप लोग को थोड़ा सा सरल भाषा में इसको समझाएं, जैसे हो जाता है ना जनजाति क्षेत्र की कोई मान लीजिए भूमि है, यहाँ केंद्र सरकार और राज्य सरकार के कानून लागू मतलब हर जगह एक स्पष्ट रूप से होते हैं, लेकिन यहाँ का जो राज्यपाल होता है साथियों, राज्यपाल होता है वो चाहे तो भूमि का जो खनन होता है इत्यादि जो मामले होते हैं उस पर जो है केंद्र सरकार राज्य सरकार के कानून को लागू न होने दे। तो यही मामला है इसमें पांचवी अनुसूची से। आगे देखें 97 में, तो 97 में क्या कही जा रही है बात हमसे, भारत के किस राज्य की विधानसभा, 97 है ये, भारत के किस राज्य की विधानसभा के संदर्भ में, भारत के किसी राज्य के विधानसभा के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए, विचार करके सही उत्तर देना है। तो चले पढ़ ले हम लोग पहला वाला। तो वर्ष के प्रथम सत्र के प्रारंभ में राज्यपाल सदन के सदस्यों के लिए रूढ़िगत संबोधन करता है। तो साथियों यस, ये बात तो सही है, रूढ़िगत संबोधन ये वर्ष के प्रथम सत्र में करता है राज्यपाल, ये राज्य के बारे में दिया है तो राज्यपाल ही करेगा, तो ये बात सही है। जबकि विशिष्ट विषय पर राज्य विधानमंडल के पास कोई नियम नहीं होता है, उसे उस विषय पर भारत के मुख्य न्यायाधीश से सलाह ले सकता है। तो साथियों ये बात जो है गलत है यहाँ पर, तो ये दूसरी वाली जो बात लिखी है ऐसा प्रावधान नहीं है, तो यहाँ पर केवल एक सही है, तो आपका उत्तर एक हो जाएगा, केवल एक हो जाएगा, 97 का ए। बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग, ये हमारा अब आएगा 98, तो 98 आ गया साथियों। देखिए एमपी लैंड से संबंधित सवाल है, ये 1993 में ये शुरू किया गया था, संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना। तो यहाँ पर जो ये है एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ये संबंधित जो जिसे हम लोग शॉर्टकट में एमपी लैंड्स कह रहे हैं, 1993 में ये आया था कि कोई सांसद अपने क्षेत्र के सबसे कमजोर, सबसे पिछड़े क्षेत्र को लेकर उसका विकास करे जिससे वो भी मुख्य धारा में आ सके। यही उसका मेन थीम यही था। तो इससे संबंधित एमपी लैंड से संबंधित कौन सा सही है उसी को बताना है हमें। तो एमपी लैंड निधियां टिकाऊ परिसंपत्ति जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा आदि की भौतिक आधारभूत संरचना के निर्माण में प्रयुक्त हो सकती है। तो साथियों इसमें प्रयुक्त हो सकती है, ये बात तो सही है, हमारी सही कह रहा है। एमपी लैंड इसी पर भी काम कर सकती है। प्रत्येक संसद की निधि एक निश्चित अंश अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लाभार्थ प्रयोग होना चाहिए। यानी संसद जो आप लोग को जानते हैं एक साल में 5 करोड़ जो उनको रुपया मिलता है, तो इसका एक अच्छा खासा भाग ये अनुसूचित जाति यानी SC ST पर खर्च होना चाहिए। तो ये दोनों बातें सही हैं। विकल्प नंबर सी हो गया, 98 का सी। आगे चले हम लोग देखते हैं 99 में क्या है दोस्तों। 99 में साथियों हमें पूछ रहे हैं कि भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं। सॉरी, 99 में क्या कह रहे हैं, भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं। तो कैसे करते हैं, अभी मैंने ये बात आपको बताया था पिछले वीडियो में जहां कार्यकारी शक्ति वाला आया था कि सीधे भी कर सकते हैं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम के द्वारा कर सकते हैं। विकल्प नंबर ए हो जाएगा 99 का ए। 100 का चलें करते हैं, देखते हैं क्या है 100 में। तो 100 में साथियों क्या है, अंतरराज्य परिषद का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो किस अनुच्छेद के तहत किया गया है साथियों? अनुच्छेद 263। अंतरराज्य परिषद का गठन अनुच्छेद 263 के माध्यम से किया गया है। बहुत अच्छा, जिसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति ऐसी संस्था का गठन कर सकते हैं जिसकी आवश्यकता वो महसूस करे। तो विकल्प नंबर ए 100 का आपका ए हो जाएगा। तो आगे चले हम लोग, अब देखते हैं ये 356 तो जानते हैं, ये किसी राज्य का अगर कानून ठीक ठाक से नहीं चल रहा हो, वहाँ की कानून व्यवस्था, शासन प्रशासन, तो वहाँ के लिए है, मतलब एक तरह के जो राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए। और 360 वाला ये वित्तीय आपातकाल से संबंधित है, ये भी आप लोग जानते हैं, ये वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। और 262 यहाँ पर साथियों जो है अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद है, ये नदी जल विवाद से संबंधित मामला है, यानी राज्यों के बीच जो है नदी जल विवाद से संबंधित है। विवाद लिख दे रहा हूं। तो इसे सारी बातों को मैंने बता दिया। फिलहाल उत्तर ए होगा आपका। 101 का क्या होगा, निम्नलिखित में से किसके द्वारा क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता की जाती है? तो साथियों क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता गृह मंत्री के द्वारा की जाती है। सिंपल सी बात है, विकल्प नंबर ए हो जाएगा, गृह मंत्री। आगे देखें, ये क्या है हमारा पहला परिसीमन आयोग, पहला परिसीमन आयोग अधिनियम कब पारित किया गया था साथियों? तो 1952 में किया गया था। परिसीमन शब्द का मतलब होता है किसी देश या प्रांत में जो विधायी निकाय वाले क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र की जो है सीमा तय करते हैं, तो ये इसका सीमा इतना होगा, ये परिसीमन आयोग होता है। तो 1952 में जो है हमारा पहला परिसीमन आयोग गठन किया गया था। तो आगे चले हम लोग <coughs> आगे देखें 103 में चुनाव सुधारों पर तारकुंडे समिति कब गठित की गई थी? तारकुंडे समिति किससे संबंधित है? चुनाव सुधार से। और यह कब गठित की गई थी साथियों? यह 1974-75 के आसपास गठित की गई थी। तो यहाँ 74 है, तो आप 74 लगा दीजिए, आंसर आपका ए हो जाना चाहिए, 103 का ए। आगे चले हम लोग 104 देख लें। निम्नलिखित में से कौन पंचायतों को प्रदत्त विषय में शामिल नहीं है? तो कौन पंचायतों को प्रदत्त मतलब दिए गए विषयों में शामिल नहीं है, तो कौन सा विषय पंचायतों को नहीं दिया गया है ये बताना है आपको। तो साथियों गरीबी उन्मूलन संबंधित कार्य जो होते हैं वो तो दिए गए हैं, नहीं दिया है उसको बताना है। और सड़क और पेयजल मामला दिया है पंचायतों, आप लोग को जानते हैं। बृहद उद्योग यानी बड़े उद्योग, नाम सही लग रहा है, बड़े उद्योग पंचायतों को क्यों दिया जाएगा, तो ये उससे संबंधित नहीं है, यही आपका उत्तर हो जाएगा। और ग्रामीण विकास, सारे ऑप्शन को अगर एक बार थोड़ा सीरियस होकर देखेंगे तो आप अगर नहीं पढ़े हैं तो ऑप्शन ही आपको बता देगा। आगे देखते हैं हम लोग 105 में, 105 में साथियों क्या है, यहाँ कह रहे हैं कि किसकी सिफारिश पर अंतरराज्य परिषद का गठन किया गया था। तो अंतरराज्य परिषद की अध्यक्षता कौन करता है, अभी मैंने बताया जो है, तो कौन था इसे पिछले वाले प्रश्न में। तो अंतरराज्य परिषद का जो है किसकी सिफारिश पर अंतरराज्य परिषद का गठन किया गया था, उसका नाम बताना है, किस समिति की सिफारिश पर, तो ये बताना है आपको। तो यहाँ पर राजमन्नार आयोग ये तो नहीं हो सकता है, ये लोग तो केंद्र राज्य संबंधों संबंधित हो जाएगा, तो ये भी है, तो यहाँ पर ये सरकारिया आयोग होना चाहिए। तो विकल्प नंबर आपका सी हो जाएगा, 105 का सी हो जाएगा। 1988 में साथियों सरकारिया आयोग का गठन हुआ था, केंद्र राज्य संबंध सुधारने के परिप्रेक्ष्य में हुआ था। तो 1990 में राष्ट्रपति के आदेश के माध्यम से यह स्वीकृति में आया था। तो अंतर्राज्य परिषद, तो विकल्प नंबर किसकी अध्यक्षता, किसकी सिफारिश पर, सरकारिया आयोग की सिफारिश पर, 105 का सी हो जाएगा आपका। आगे देखते हैं 106 में क्या है हमारा, 106 में क्या पूछा जा रहा है, प्रधानमंत्री के कार्य एवं शक्तियों के संदर्भ में हमें कौन सा कथन सही नहीं है उसे बताना है। तो प्रधानमंत्री के कार्य एवं शक्तियों के संदर्भ में बात करना है, जो गलत है उसी को बताना है हमें प्रधानमंत्री की। तो साथियों यहाँ पर देखेंगे हम लोग, जो पहला बात यहाँ पर लिखी गई है वह प्रधानमंत्री की नियुक्ति करने के लिए राष्ट्रपति से सिफारिश करता है। तो यस साथियों, अपना बहुमत लेके जाता है राष्ट्रपति के पास और कहता है कि हमारे पास बहुमत है तो वह मंत्री, हम प्रधानमंत्री बनेंगे और फलाने फलाने को आप मंत्री बना दीजिए। तो वह मंत्री नियुक्त करने के लिए राष्ट्रपति को सिफारिश करता है, बात सही है। वह किसी भी समय लोकसभा को विघटित करने की सिफारिश राष्ट्रपति से कर सकता है। तो यह साथियों, जब वो चाहे तब कर सकता है राष्ट्रपति से, हाँ आप लोकसभा को विघटन कर दीजिए, ऐसा भी है प्रधानमंत्री के कार्य में। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत धारण करता है। तो साथियों ऐसा नहीं कि राष्ट्रपति जब चाहे तब उसे हटा दे, ये बात आपकी गलत है। जब तक उसके पास बहुमत है तब तक उसे राष्ट्रपति नहीं हटा सकता। तो विकल्प नंबर सी यही गलत है, यही आपका उत्तर हो जाएगा। तो फिलहाल जो है ये आपका यही गलत है। जब तक उसे लोकसभा में बहुमत प्राप्त है तब तक उसे हटाया नहीं जा सकता, यही बात मैंने भी बताया, ये भी सही है। तो गलत केवल सी वाला है, ये वाला, यही उत्तर आपका होगा। आगे देखते हैं हम लोग 7 में, सॉरी 7 नहीं, ये तो 106 हुआ, 107। तो यहाँ देखते हैं 107 में क्या है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किया गया था? तो साथियों मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख 352 में एक बार किया गया था। 352 में क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल संबंधित मामला है। तो राष्ट्रीय आपातकाल में साथियों आप लोग जानते हैं 1978 में जब 44वां संविधान संशोधन हुआ था, पहली बार जब गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी तो 1978 में हुआ था ये 44वां संविधान संशोधन। तो उसमें साथियों यह प्रधानमंत्री व अन्य कैबिनेट मंत्रियों के परिषद अनुच्छेद 75 के अंतर्गत नियुक्त किया गया था। तो उसी में यह बात की गई थी, उस समय उल्लेख किया गया था मंत्रिमंडल शब्द का। आगे देखें हम लोग, 107 हो गया हमारा, 108 देखते हैं हम लोग। तो 108 में क्या है, भारत के राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो भारत के राष्ट्रपति का जो विशेष अभिभाषण होता है उसके संदर्भ में कौन सा सही है, हमें सही उत्तर चुनना है। तो राष्ट्रपति लोकसभा के साधारण निर्वाचन के पश्चात, जब लोकसभा के साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र में, जैसे भी राज्य वाला आया था उसी तरह से तो प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र में आरंभ संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हैं। तो यह साथियों बिल्कुल सही बात है, ऐसा राज्यपाल भी वहां किए थे, मैंने बताया था। राष्ट्रपति अपने अभिभाषण में संसद को उसके आवाहन के कारण में विषय में सूचित करता है। तो राष्ट्रपति अपने अभिभाषण में संसद को उसके आह्वान के कारण के विषय में सूचित करता है, ये भी बात सही है। तो दूसरा आपका उत्तर सी होना चाहिए, 1 2 दोनों सत्य हैं 108 के संदर्भ में। आगे देखें तो ऐसे प्रश्नों में साथियों दो बातें ध्यान रखा करो, क्योंकि यहाँ हमें क्या पूछ रहा है, सही पूछ रहा है गलत, तो सही हमें मतलब सही कथन बताने को है, तो ऐसे में आप कंफ्यूजन नहीं होंगे, आप एलिमिनेशन से लगा सकते हो। 109 में देखते हैं, तो 109 में क्या है साथियों, भारतीय संसद की कार्रवाई में शून्यकाल का अर्थ क्या होता है। तो शून्यकाल क्या होता है साथियों, पहले जब 11 बजे से लेकर 12 बजे के बीच प्रश्नकाल होता है, जो अन्य सदस्य जो होते हैं विपक्ष के लोग मंत्रियों से प्रश्न पूछते हैं, और उसके जस्ट बाद साथियों ये शून्यकाल का हो जाता है शुरू। तो 109 का आपका जो हो जाता है प्रश्नकाल के पूर्व का काल, तो यहाँ पर जो है हमारा जो है 109 का जो हो जाएगा ये प्रश्नकाल के ठीक पश्चात का काल। मैंने अभी बताया ना, 11 से 12 बजे तो ये होता है, तो उसके बाद का जो समय होता है 1 घंटा का, वो शून्यकाल होता है। विकल्प नंबर बी 109 का बी यही आपका उत्तर हो जाएगा। आगे चले हम लोग देखते हैं 111, 110, कौन सा भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद आकस्मिकता निधि से संबंधित है? तो आकस्मिकता निधि से संबंधित कौन सा साथियों इसमें ये आकस्मिक जो फंड है उसके बारे में कह रहा है, तो उससे संबंधित कौन सा है अनुच्छेद? यहाँ पर 65 दिया है, 265, 266, 267 या इनमें से कोई नहीं। तो 266 विकल्प नंबर बी हो जाएगा साथियों। तो 267 में आकस्मिक निधि का प्रावधान किया गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ये 265 तो हो गया और 266 तो इनमें तो नहीं होना चाहिए, 266। तो साथियों हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 110 क्या कह रहे हैं इसमें, कह रहे हैं कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद, उस अनुच्छेद का नाम बताइए जो आकस्मिकता निधि से संबंधित हो। तो आकस्मिकता निधि से संबंधित कौन सा अनुच्छेद संबंधित है साथियों? अनुच्छेद 267, विकल्प नंबर आपका ये सी हो जाना चाहिए, 267 ये आकस्मिकता निधि से संबंधित है। ये आपका उत्तर होगा 110 का। तो आगे चले हम लोग अब देखते हैं हमारा 111 में क्या कह रहे हैं। 111 में साथियों यहाँ पर देखें ऑर्डर वाला प्रश्न है, बहुत अच्छा। पंचायती राज्य ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं खास करके RO ARO में एग्जाम में कि आप ऑर्डर को सेट करिए। तो पंचायती राज पर निम्नलिखित समितियों का सही कालक्रम बताइए। मतलब कालक्रम पहले कौन सा समिति आई, फिर कौन आई, फिर कौन आई, इसके हिसाब से हमें बताना है। तो जानते हैं साथियों, सबसे पहले जो है बलवंत राय मेहता जो समिति हुई थी वो आई थी 1957 में। इसके 20 साल बाद लगभग 1977 में ये आई थी अशोक मेहता समिति। तो इसके बाद साथियों एलएम सिंघवी समिति आई थी। ये एलएम सिंघवी समिति जो ये एलएम सिंघवी समिति कब आई थी? 1986 में आई थी। ये 1986 में आई थी। BR Mehta समिति जो आई थी साथियों, जिसे हम लोग कहते हैं ये बलवंत राय मेहता, मैंने अभी बताया, सॉरी हाँ, ये बलवंत राय मेहता ये 1977 में आई थी। तो 1977 में आई थी, मैंने पहले बता दिया वही वाला। तो साथियों हम लोग फिर से देखते हैं, तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 111। इसमें क्या कर रहे हैं, कह रहे हैं कि पंचायती राज पर निम्नलिखित समितियों का सही कालक्रम बताइए। कालक्रम यानी सबसे पहले कौन समिति आई, उसके बाद कौन आई, उसके बाद कौन आई, उसके बाद कौन आई। तो बलवंत राय मेहता सबसे पहले आई थी साथियों 1957 में। तो 1957 में बलवंत राय मेहता समिति आई थी, आप लोग जानते हैं 1957 में। फिर 1977 में अशोक मेहता आई थी, इसके 20 साल बाद, इसके 20 साल बाद 1977 में अशोक मेहता समिति आई थी। एलएम सिंघवी समिति जो आई थी साथियों, सिंघवी समिति कब आई थी? 86 में, 1986 में आई थी। और आपका जी वेकी यानी राव समिति जो आई थी, जी वेकी राव जो है, ये कब आई थी साथियों? ये आई थी 85 में, 1985 में आई थी। तो इस हिसाब से साथियों हमारा जो है कौन सा सबसे पहले आएगा, तो यही बलवंत राय मेहता वाला, और यानी सबसे पहले 3 होना चाहिए, फिर 1 होना चाहिए, यानी सी हमारा जो है उत्तर ये बी होना चाहिए, यानी 2। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारा कौन होना चाहिए, 3 होना चाहिए, यानी ये 57 वाला सबसे पहले 3 कहाँ है, तो ये सी वाले में है, तो सी वाले में है सबसे पहले। तो बलवंत राय मेहता वाला सबसे पहले होना चाहिए 3, फिर 1 हो जाएगा अशोक वाला, फिर 4 हो जाएगा 85 वाला, फिर 1 2 हो जाएगा, यही है, सही है। 12 में हम लोग देखते हैं, तो 12 में क्या है, भारतीय संसद की लोक लेखा समिति की समीक्षा करती है। तो भारतीय संसद की लोक लेखा समिति समीक्षा करती है तो साथियों नियंत्रक व महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन की। तो लोक लेखा समिति साथियों आप लोग जानते हैं क्या होती है, यह देखने का, जांचने का प्रयास करती है हाँ जनता का जो पैसा है जनता के लिए वो सही ढंग से खर्च हो रहा है कि नहीं हो जा रहा है बजट का पैसा, तो यही इसका काम होता है। तो नियंत्रक वह महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन की जो है मतलब समीक्षा करती है, इनकी रिपोर्टों की जांच करती है। तो ए हो जाएगा 112 का ए हो जाएगा आपका। तो लोक लेखा समिति में साथियों आप लोग जानते हैं इसमें कुल 22 सदस्य होते हैं। 22 सदस्यों में से 15 जो होते हैं वो लोकसभा से होते हैं, 7 जो होते हैं वो राज्यसभा से होते हैं। आगे देखें हम लोग 13 में क्या है, पीसी होता समिति। क्या है साथियों, पीसी होता समिति के संदर्भ में दो कथन है, दोनों कथनों में से सही उत्तर को हमें बताइएगा। तो सही उत्तर में क्या है साथियों, भारत सरकार द्वारा 2004 में सिविल सेवाओं के सुधार के लिए इसका गठन किया गया था। यस, 2004 में सिविल सेवाओं के सुधार से संबंधित ये पीसी होता समिति आई थी और ये बात तो सही है। और जिसमें साथियों सुधार मतलब क्या था एक तरह का, कि कह रहा था कि भाई 21 से 24 के बीच रखने के एज की बात किया गया था। तो इसमें समिति में सिविल सेवाओं के संदर्भ में, सिविल सेवाओं में यही वाली बात है, ये जो मैंने कहा ना यही है। तो दोनों बातें सही हैं, यहाँ पर सी हो जाएगा उत्तर। आगे देखें, यानी 113 का सी होगा। 114 में राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य किस आधार पर हटाए जा सकते हैं। बहुत अच्छा बेहतरीन सवाल, अच्छे अच्छे लोग इसमें जो है कंफ्यूज हो जाते हैं कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य की मतलब किस आधार पर हटाए जा सकते हैं, तो सोचे ही नहीं पाते हैं भाई मतलब कैसे हटाए जाते हैं। तो साथियों यहाँ याद रखना कि उच्चतम न्यायालय यानी कोई भी उनके ऊपर आरोप लगा है तो सुप्रीम कोर्ट जांच करेगा, उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट के जांच करने के बाद अगर मामला पाया जाएगा कि हाँ भाई कुछ गड़बड़ है, कुछ मामला सही नहीं है, तो अब राष्ट्रपति जाके उनको हटाएगा। तो विकल्प नंबर आपका बी हो जाएगा ये वाला। आगे देखें जो ये प्रावधान जो है दिया गया है। आगे देखें हम लोग क्या है 115 में, तो देखें यहाँ पर भी कालक्रम सेट करना है हमें। अच्छा सवाल है, उनको सही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो साथियों ये गोलकनाथ वाला केस आप लोग जानते हैं, बहुत फेमस केस है, 1967 में आया था ये, 1967 में ये आया था। और केशवानंद भारती तो आप लोग जानते ही हैं, केशवानंद भारती वाला कौन भूल सकता है, 1973 आया था। ये 24वां संविधान संशोधन जो आया था साथियों 1971 में आया था।
1971 में। 42वां संविधान संशोधन कौन भूल सकता है, जिसे हम लोग मिनी संविधान संशोधन कहते हैं, 1976 में आया था। तो ये हो गया आपका। तो इस हिसाब से आप सेट कर लीजिए आपका सबसे पहले कौन होगा। तो ये 71 है, इसे ध्यान रखे रहिएगा। तो सबसे पहले गोलकनाथ वाला आना चाहिए, एक आएगा, इसका मतलब एक आएगा तो ये दोनों पहले काट दीजिए, दोनों तो नहीं होंगे, इन्हीं दोनों में से कोई होगा। तो एक आएगा, एक आने के बाद साथियों फिर आपका 3 आएगा और सबसे अंत में 4 रहना चाहिए। तो ये आपका ए उत्तर हो जाएगा, 15 का ए हो जाएगा। बहुत अच्छा। तो 16 में हम लोग देखते हैं क्या है, पंचायतों के लिए कराए जाने वाले सभी निर्वाचन, यानी पंचायतों की बात कर रहा है। हम लोगों के यहाँ जो प्रधानी का, बीडीसी का चुनाव होता है, वही पंचायतों के लिए कराए जाने वाले सभी निर्वाचनों के संचालन का अधीक्षण, निदेशन, नियंत्रण निम्नलिखित में से किसमें निहित होता है? तो साथियों राज्य निर्वाचन आयोग, यानी राज्य सरकार के तहत ये होता है, राज्य निर्वाचन आयोग ये चुनाव करवाता है। और बाकी जो हमारा जो लोकसभा का चुनाव हो गया, विधानसभा का, राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का, ऐसे जो चुनाव होते हैं ये सब भारत निर्वाचन आयोग कराता है, ये वाला। तो ये हम बी ये हमारा उत्तर सी होगा, आप लोग ये बी कंफ्यूज ना होइएगा। तो यहाँ मैं फिर से लगा दूं, नहीं कुछ लोग सोचेंगे राज्य निर्वाचन आयोग कराता है, राज्य निर्वाचन आयोग। और जो अभी मैंने बताया ना, लोकसभा, विधानसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, ये भारत निर्वाचन आयोग कराता है। 117 में प्राकलन समिति, प्राकलन समिति के संदर्भ में बहुत अच्छी समिति है साथियों ये प्राकलन समिति हमारी। तो ये इसके संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं, दोनों कथनों में से हमें पढ़कर एक सही उत्तर देना है हमें। तो सही उत्तर कैसे देंगे, चलिए शुरू करते हैं। पहला वाला जब पढ़ेंगे तो संसद की सबसे बड़ी अस्थायी समिति यानी परमानेंट समिति होती है, और ये बात तो सही है, संसद की सबसे बड़ी स्थायी समिति होती है साथियों यह। इसमें 30 सदस्य होते हैं जो प्राकलन समिति होती है। शुरुआत में तो 25 सदस्य थे, लेकिन 1956 में ये इसको जो है मतलब 30 सदस्य कर दिया गया था। तो 30 सदस्य वाली है और सभी के सभी इसमें लोकसभा से होते हैं, इतना याद रखिएगा तो आपको काम आएगा। तो और सरकार का कोई भी मंत्री यानी मंत्री लोग इसके सदस्य नहीं होते, जो गैर मंत्री होते हैं वही इसके सदस्य होते हैं, जो 30 सदस्य हैं। तो यहाँ पर दोनों बातें सही हैं हमारी, बहुत अच्छा। 18 देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 162 के शीर्षक के संबंध में कौन सा सही है? जो सही है उसी बताना है, 3 गलत हैं एक सही है, वही बताना है अनुच्छेद 162 के शीर्षक से संबंध में। तो पहला आप लोग जब यहाँ पढ़ते हैं तो पहले वाले में साथियों क्या कहा जा रहा है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। तो यस 162 में यही है साथियों, राज्य की कार्यपालिका की शक्ति के विस्तार के बारे में वर्णन किया गया है, तो यही सही है, यही आपका उत्तर होगा और ये सब 162 संदर्भ में गलत है।
आगे हम लोग अगर देखें 119 में क्या कहा जा रहा है, 1900 गजब का सवाल है। 1923 में जब स्वराज पार्टी बनी इलाहाबाद में, तो किन दो व्यक्तियों ने उसे बनाया था? तो आप लोग को मालूम है असहयोग आंदोलन गांधी जी चलाए थे चौरी चौरा के बाद, जब वो मतलब घटना को गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को रोक दिया तो बहुत से युवा आहत होकर वो गांधी जी से बहुत दुखी हुए, नाराज हुए। तो वहां पर साथियों मोतीलाल नेहरू, नेहरू जी के पिता, और चितरंजन दास जिसे हम लोग CR दास कहते हैं, ये दोनों मिलकर इलाहाबाद में स्वराज पार्टी बनाई। यही स्वराज पार्टी सबसे पहले संविधान सभा की मांग किया था, संविधान सभा की चर्चा उठाया था, संविधान सभा की। तो याद रखेंगे इसके बारे में। तो यहाँ उत्तर आपका सी हो जाएगा, 119 का सी हो गया। आगे हम लोग देखें 120, ये भी सवाल अच्छा है। 1924 ईस्वी में उत्तर प्रदेश में कहां पर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना हुई थी? तो साथियों कभी भी आपसे यूपी स्पेशल का भी ये सवाल बन सकता है। 1924 में जो है कानपुर में हिंदुस्तान यानी हरा हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन नाम की एक संस्था बनी थी। यही संस्था ने काकोरी कांड को अंजाम दिया था। जब अंजाम के बाद जब बहुत सारे साथी लोग इसके पकड़ा गए तो फिर चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में इसके 4 साल बाद 1928 में इसी को मॉडिफाइड करके हसरा बनाए, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। तो यही इससे संबंधित है, मैंने बता दिया। फिलहाल इस उत्तर का, प्रश्न का उत्तर आपका बी होगा, कानपुर में। 120 का बी हो गया। आगे हम देखें तो 121 में क्या कहा जा रहा है, जनगणना 2011 के संदर्भ में क्या कह रहे हैं, 2000 जो जनगणना 2011 में हुई थी उसके संदर्भ में जिलों को सर्वाधिक जनसंख्या के आधार पर बढ़ते हुए क्रम में यानी असेंडिंग ऑर्डर में हमें इसे सेट करना है। तो सही उत्तर का हमें चुनाव करना है असेंडिंग ऑर्डर में। तो साथियों यहाँ पर दिए हुए 4 नामों में सबसे कम जनसंख्या आप लोग जानते हैं महोबा की है। तो इसका मतलब महोबा सबसे पहले आना चाहिए, क्योंकि हमें असेंडिंग ऑर्डर यानी बढ़ते हुए क्रम में पूछना है, यानी सबसे पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा ऐसे करके। तो महोबा सबसे पहले होना चाहिए। तो चौथा देख रहे हैं केवल डी में है, तो इसका मतलब हमें पता लग गया हाँ उत्तर यही होगा, डी वाला होगा इसका, बिना कुछ करे तो डी होगा, फिर श्रावस्ती चित्रकूट होगा, फिर ये श्रावस्ती, फिर ललितपुर। आगे देखा जाए तो ये इस प्रश्न सॉल्व करने कुछ तरीके होते हैं, आपको कम जानकारी है फिर भी आप उत्तर को निकाल लेंगे। आगे देखें, आगे हमारे क्या है, थोड़ा सा छोटा करें।
आगे देखते हैं हम लोग 22 में क्या पूछा जा रहा है। जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में लिंगानुपात, यानी उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है, तो राज्य में लिंगानुपात के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, जो गलत है उसको बताना है। तो साथियों हमें मालूम है हमारे उत्तर प्रदेश में अनुसूची यानी जो लिंगानुपात की बात किया है, तो वैसे पे लिंगानुपात औसत रूप से 912 है, 912 है, तो ये तो औसत रूप में है ये। लेकिन यहाँ पर केवल एससी के बीच पूछा, अनुसूचित जातियों के बीच लिंगानुपात पूछ रहा है, तो अनुसूचित जातियों के बीच लिंगानुपात 907 है, यानी 1000 लड़कों पर 907 लड़की। ये बात तो सही है, लेकिन हमसे गलत पूछा जा रहा है, तो यानी गलत पूछा जा रहा है तो चलते हैं देखते हैं कौन गलत होता है। तो अभी हमें उत्तर नहीं मिला। अपने आप में तो ये सेंटेंस सही है, लेकिन हमें गलत को ढूंढना है ना, तो गलत देखते हैं कहाँ मिलता है। राज्य में अनुसूचित जनजातियों में लिंगानुपात 951 है। तो साथियों ये बात गलत है। जो एसटी की बात कर रहा है अनुसूचित जनजातियों में, यानी एसटी में लिंगानुपात कितना है साथियों, ये हमसे जानना चाह रहा है। तो एसटी में लिंगानुपात शायद 943 तो नहीं होगा, तो 943 ये महाराजगंज और रायबरेली का भारत के लिंगानुपात के बराबर है, यानी 943, ये भी सही हो जाएगा। तो इसका मतलब साथियों पहला वाला सही है, ये सही है, तो ये गलत होना चाहिए बी वाला। तो साथियों यही बी वाला होगा, क्योंकि जनजातियों में 915 है, यहाँ पर देख रहे हैं एससी एसटी में जो है 951 दे दिया है। थोड़ा सा इसमें मैं कंफ्यूज हो गया, 51 की जगह 15, यानी केवल उलट दिया है लास्ट का दो अंक, तो 915 होगा। तो इसको सबको याद रखिएगा। तो आपका गलत कौन सा दिया है, तो मैं एक बार फिर से बता दूं, कंफ्यूज आप लोग ना होइएगा। तो गलत यही है बी वाला। क्यों गलत है? यहाँ पर 915 की जगह 951 दे दिया, इसलिए ये गलत हो गया, बाकी सब सही है। 23 में उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किस स्तंभ लेख, शिलालेख, स्तंभ लेख या शिलालेख को फिरोज शाह तुगलक द्वारा दिल्ली में स्थापित कराया गया था? तो साथियों सहारनपुर से यह स्तंभ लेख उठाकर फिरोज शाह तुगलक ने जो दिल्ली के लिए टोपरा का स्तंभ लेख लगाया था, तो दिल्ली में स्थापित करवाया था। विकल्प नंबर ए हो जाएगा 23 का ए। आगे अगर हम लोग देखें, आगे क्या है साथियों हमारा 24 में, शुंग वंश से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। तो शुंग वंश से संबंधित कथनों पर विचार करना है हमें, तो थोड़ा सा हम ये बड़ा क्वेश्चन है छोटा कर लें। तो शुंग वंश से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके हमें जो है सही उत्तर दे दीजिए।
तो चले हम लोग अगर पहला पढ़ते हैं तो पहला वाले में साथियों अयोध्या के शिलालेख से यह जानकारी मिलती है कि पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण धर्म अनुयायी था। यस सही है। शुंगकालीन साम्राज्य सीमा चंद्रगुप्त मौर्य के तुल्य था। यस ये भी सही है। इस काल में उत्तर प्रदेश में संस्कृत भाषा, स्थापत्य कला तथा ब्राह्मण धर्म का पुनरुत्थान हुआ। तो तीनों बातें ये सही है शुंग वंश से संबंधित। तो विकल्प नंबर सी आपका उत्तर हो जाएगा। आगे देखें हम लोग 25 का, समुद्रगुप्त के उत्तरापथ, समुद्रगुप्त के उत्तरापथ एवं दक्षिणापथ अभियानों का उल्लेख निम्नलिखित में से कहां से मिलता है? तो साथियों प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख जो इलाहाबाद में है, विकल्प नंबर ए हो जाएगा 125 का ए। आगे हम लोग देखते हैं 126 में, 126 में क्या करा है, 1872 में वाराणसी से हरिश्चंद्र मैगजीन का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? साथियों भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका। बहुत अच्छा, यूपी स्पेशल से संबंधित सब प्रश्न आ रहे हैं, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक संस्था है? संवैधानिक संस्था का मतलब इस संस्था के बारे में संविधान में दिया गया है किसी अनुच्छेद के रूप में, यानी जिस संस्था की चर्चा संविधान में किया गया है वो संवैधानिक संस्था, और जिसको जो है संसद के द्वारा बना दिया जाता है वो होता है साथियों, वो एक तरह का हो जाता है, वो मतलब उसे कह सकते हैं विधायी संस्था कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है हमारा पहला वाले में, तो संवैधानिक संस्था कौन है? तो संविधान में संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी की चर्चा की गई है, तो यही होगा। हमें सीधा सीधा पता लग गया हाँ यूपीएससी की चर्चा हमारे संविधान में किया गया है। विकल्प नंबर आपका जो 27 का उत्तर वो डी होगा। अनुच्छेद 315 से 323 के बीच दिया गया है, 315 से लेकर 323 के बीच यह अनुच्छेद दिया गया है जो इससे संबंधित है हमारा। और यहाँ पर साथियों राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग जो है यह एक संसद के कानून के तहत ये बनाया गया था, संसद के तहत ये बनाया गया है। और राष्ट्रीय महिला आयोग जो है ये भी संसद के तहत बनाया गया था। और जो ये दो ये सब तो मतलब संवैधानिक नहीं है। और जो विधि आयोग है साथियों यहाँ पर राष्ट्रीय विधि आयोग, यह एक तरह का साथियों गैर सांविधिक निकाय है। सांविधिक निकाय का मतलब यह होता है यह न तो मतलब संवैधानिक है और न ही गैर संवैधानिक, यानी एक तरह का इसे वैधानिक मतलब न तो वैधानिक है और न ही संवैधानिक। ये इसका मतलब यह होता है कि यह कार्यकारी आदेश के अनुसार बनाया गया है। तो फिलहाल उत्तर आपका डी होगा।
आगे देखें, विधि आयोग के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। तो विधि आयोग क्या है साथियों, बहुत अच्छा है। 1955 में पहली बार ये बनाया गया था। प्रथम विधि आयोग का गठन 1955 में हुआ था शीतलवाड़ की अध्यक्षता में। और ये विधि आयोग कार्यकाल 3 साल होता है, 5 साल नहीं। तो ये गलत हो गया, ये सही है। उत्तर आपका जो होना चाहिए वो कौन होगा, केवल एक होना चाहिए, 28 का डी। बहुत अच्छा। 29 में राष्ट्रीय महिला आयोग के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर दीजिए। हमें विचार करके कैसा उत्तर देना है, सही उत्तर देना है। तो चले हम लोग पहला जब पढ़ते हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग की सांविधिक निकाय। सांविधिक निकाय मतलब इसकी चर्चा तो संविधान में नहीं है, लेकिन संविधान संवैधानिक संस्था की तरह ही कार्य करती है, इसे संसद के द्वारा बनाया गया है। तो कह रहा है 2000 में किया गया था। तो साथियों सरासर झूठ बोल रहा है। यह राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना जो है साथियों 1992 में किया गया था, 1992 में। तो ये तो आपका गलत हो गया। दूसरा कह रहा है इसका मुख्य कार्य महिलाओं के लिए संवैधानिक और विधायी सुरक्षा उपायों की समीक्षा करना है और नीतिगत मामलों में सरकार को सलाह देना है। यस, ये बात सही है। तो आपका यहाँ केवल सी हो जाएगा, केवल 2, विकल्प नंबर सी। आगे हम लोग 30 में देखते हैं। 30 में क्या है, केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन के विषय में क्या सही नहीं है। केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन के संदर्भ में क्या सही नहीं है, तो यहाँ देख रहे हैं तीसरे में सरासर झूठ बोल रहा है। कह रहा है कि सिर्फ एक केंद्र शासित यानी सिर्फ एक यूटी में विधानसभा है। तो साथियों गलत है, 2 में है। अभी जम्मू कश्मीर में देखिए प्रावधान चल रहा है, लेकिन अभी तक तो सिर्फ 2 जगह है, एक आपके दिल्ली में है और दूसरा पुदुचेरी में है। तो दिल्ली में 70 सीट है आप लोग जानते हैं, और पुदुचेरी में कितना है, पुदुचेरी में 30 है। तो यही गलत है और गलत ही हमसे जानना चाह रहा है, तो यही आपका उत्तर होगा। तो इसका मतलब ये गलत हो गए और ये सब अपनी अपनी जगह पे सब सही है, ये सब अपनी जगह पे सही है, लेकिन क्वेश्चन में गलत पूछा तो गलत डी है। क्यों गलत था कि एक में नहीं केवल दे दिया ना, सिर्फ एक केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा है साथियों, 2 में है, दिल्ली पुदुचेरी में। आगे देखें 131 में कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई थी ये पूछ रहा है। तो साथियों कौन सी घटना इसमें सबसे पहले घटी हुई थी, इसका आप लोग सारे के सारे 1950 से 1960 के बीच की घटनाएं हैं, इसमें आपको जानना है। तो नागरिक अधिकार अधिनियम जो साथियों यहाँ पर है, तो नागरिक अधिकार अधिनियम कब हुआ, 1955 में।
1955 में। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 में आया था। और भाषा के आधार पर पहला आंध्र प्रदेश जो बना 1953 में बना था, ये भी आप लोग जानते हैं। ये नंबूदिरी पाद केरल के पहले कम्युनिस्ट मुख्यमंत्री जो बने थे साथियों, तो वो ये 5 अप्रैल 1957 को बने थे, तो 1957 को बने थे। इसका मतलब सबसे पहले घटना कौन घटी थी, तो सबसे पहले देख लीजिए, ये बी वाला होना चाहिए आपका, ये जनप्रतिनिधित्व अधिनियम वाला, ये आपका उत्तर हो जाएगा। आगे देख लें, लोकतांत्रिक सरकार के संदर्भ में क्या सही नहीं है। तो एक लोकतांत्रिक के सरकार के संदर्भ में तीन बातें सही है, एक गलत है, उसी गलत को आप पकड़िए। तो साथियों लोकतांत्रिक सरकार में क्या होता है, लोगों को अपने खुद का नेता चुनने की शक्ति होती है। यस, बिल्कुल सही, ये बात तो सही है, लेकिन अभी उत्तर नहीं मिला क्योंकि उत्तर हमें गलत बताना है। प्रतिनिधि लोकतंत्र में जनता सीधे शासन करती है। यस साथियों, यही गलत है। तो हमारा जो ये लोकतंत्र है प्रतिनिधि लोकतंत्र है। प्रतिनिधि लोकतंत्र मतलब हम जनता अपने सीधे शासन नहीं करते, अपना प्रतिनिधि चुनते हैं, अपने प्रतिनिधि से अपना शासन करवाते हैं। तो यहाँ पर जो बात लिख दिया गया है प्रतिनिधि लोकतंत्र में जनता सीधे करती है, तो नहीं भाई, प्रतिनिधि करते हैं। तो यही वाली बात आपकी गलत हो गई और बाकी सब सही है। वयस्क मताधिकार इसका अभिन्न हिस्सा है, सीमित शासन परिकल्पना है, सब अपने बातों पर अपने सेंटेंस के अनुसार सही है, लेकिन प्रश्न के अनुसार प्रश्न में गलत पूछा तो यही गलत है। 32 का हमारा हो गया उत्तर बी हो गया। अब हम लोग चलते हैं 33 में। तो इसमें क्या पूछा जा रहा है, स्थानीय सरकार यानी लोकल बॉडीज के संदर्भ में सवाल पूछा है, क्या सही नहीं है। तो क्या सही नहीं है, ग्राम पंचायत एक सभा पंचायत क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। यह साथियों ग्राम सभा जो होती है एक पंचायत क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्क की सभा होती है। ये बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन उत्तर हमसे गलत चाहिए, जो गलत बातें हैं स्थानीय सरकार के संदर्भ में। ग्राम पंचायत सचिव ही ग्राम सभा का सचिव होता है, तो ग्राम पंचायत का सचिव ग्राम सभा का ही सचिव होता है। यस, इसमें भी कोई दो राय नहीं, ये भी बातें सही है। ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह नहीं होता है, साथियों गलत बात है, तो नहीं रहना चाहिए था। ग्राम पंचायत ही उसे चुनते हैं तो उनके प्रति जवाबदेह होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, तो होना चाहिए। ये बात तो अब गलत हो गई, तो विकल्प नंबर सी ही आपका उत्तर होगा और बाकी अपनी जगह पे सब सही है। 34, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी स्वतंत्र समाज की विशेषताओं में शामिल नहीं है? तो कौन सी स्वतंत्र समाज की विशेषताओं में शामिल नहीं है? तीन है, एक नहीं है, उसी को हमें चुनना है 134 वाले। तो साथियों सामाजिक असमानता ये विशेषताओं में शामिल नहीं है, जबकि सब विशेषताओं में शामिल हैं। यही उत्तर हो जाएगा आपका 35 में। तो साथियों संविधान के अनुच्छेद 164 में 4 राज्यों में अनुसूचित जनजाति समुदाय के लिए एक अलग मंत्री का प्रावधान करता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इसमें शामिल नहीं है? तो 4 राज्य कौन से हैं जहां पर जनजातियों के लिए एक अलग से मंत्री नियुक्त किया जाता है? तो इसका मतलब वहां जनजाति की संख्या ठीक ठाक होगी, इसीलिए ऐसा किया गया है साथियों। तो वैसा कौन सा राज्य है? छत्तीसगढ़ साथियों, मैं नाम बता दे रहा हूं, छत्तीसगढ़, झारखंड साथियों हो गया, मध्य प्रदेश हो गया साथियों। मध्य प्रदेश के बाद एक और राज्य है साथियों ओडिशा, ओडिशा, यही 4 राज्य हैं। तो यहाँ पर कौन नहीं आया? तो अरुणाचल यहाँ फालतू दे दिया है, यही उत्तर होगा आपका, और बाकी सब सही है। यहाँ अरुणाचल की जगह पर जो है ओडिशा होना चाहिए था। आगे देखें 36 में, तो यहाँ पर क्या है 36 वाले में कथनों पर विचार कीजिए। एक कथन दे दिया है आपको, एक कारण दे दिया है। तो भारत एक गणराज्य है यानी डेमोक्रेटिक है। तो भारत साथियों, भारत में लोकतंत्र भी है और ये गणराज्य भी है, यानी एक तरह से कह सकते हैं साथियों ये गणराज्य है भारत। तो क्यों है? क्योंकि यहाँ का राष्ट्रपति 5 साल पर चुना जाता है। तो साथियों ब्रिटेन को कहा जाता है, ब्रिटेन में तो लोकतंत्र है लेकिन वहां गणतंत्र नहीं है, क्योंकि साथियों वहां का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री तो चुना जाता है जनता के द्वारा, लेकिन राष्ट्रपति वंशावली के अनुसार चुना जाता है। लेकिन हमारे भारत में वंश अनुसार राष्ट्रपति नहीं है, उसके लिए चुनाव होता है, इसलिए गणराज्य है। तो दोनों बातें सही हैं और एक दूसरे की व्याख्या भी कर रहे हैं। तो डी हो जाना चाहिए, 36 का डी हो गया हमारा। 37 में साथियों देखते हैं क्या है। मैचिंग वाले प्रश्न है और मैचिंग वाले प्रश्न साथियों गलत नहीं होने चाहिए, बहुत अच्छा नंबर देके जाते हैं। देखें क्या है 37 में। लोक सेवा आयोग से संबंधित अनुच्छेद हैं और ये क्या प्रावधान है ये दिया है। तो साथियों हमें सबसे पहले दिया है ये संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 315 में ये दिया है और 316 में दिया है उनके नियुक्ति और पदावधि के बारे में दिया है। 317 में किसी सदस्य को हटाया जाना या सस्पेंड किया जाना। 22 में लोक सेवा आयोगों पर जो मतलब पैसा खर्च होता है, एक्सपेंडिचर, वो है। इसका मतलब सब सीधा सीधा मिले हुए हैं और ऑप्शन सी हो जाएगा आपका, 37 का सी हो गया। आगे हम लोग बढ़े, देख ले क्या है आगे हमारा।
38 में क्या है? 38 में हमसे क्या पूछा जा रहा है? भारतीय न्यायपालिका के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा सत्य नहीं है भारतीय न्यायपालिका के संदर्भ में, उसको हमें बताना है। तो जिला न्यायालयों की नियुक्ति और पोस्टिंग और प्रमोशन हाई कोर्ट के परामर्श से राज्य का मुख्यमंत्री करता है। यही गलत हो गया साथियों, कितनी गलत बात यहाँ लिख दिया है आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए। राज्यपाल करता है, राज्यपाल, तो राज्यपाल करता है, तो याद रखिएगा, मुख्यमंत्री नहीं। तो यही गलत हो गया आपका। कौन है, कौन सा सही नहीं है? यही सही नहीं है। हमें पता लग गया यही सही नहीं है तो हम छोड़कर भाग चले। हमें पता लग गया कि ये सब अपनी अपनी जगह पे सही ही होंगे। आगे चले हम लोग 39 में, तो 39 में चलते हैं, देखते हैं क्या है। राज्य विधान परिषद के संदर्भ में कौन सा, राज्य विधान परिषद के संदर्भ में कथनों पर विचार करना है हमें। थोड़ा सा बड़ा करें तो राज्य विधान परिषद के संदर्भ में कथनों पर विचार करें और विचार करके हमें अच्छे से उत्तर देना है। तो साथियों जानते हैं राज्य विधान परिषद सिर्फ अपने 6 राज्यों में इस समय लागू है। वो राज्य है साथियों यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और एक आंध्र प्रदेश के बच्चे का जिसका नाम है तेलंगाना। तो तेलंगाना, तो इन 6 में है। तो साथियों ये बात तो गलत हो गई क्योंकि तेलंगाना नहीं दिया, तो ये बात तो गलत हो गई आपके विधान परिषद की पात्र सदस्यता के पात्र के लिए अनिवार्य है कि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक हो, उसकी उम्र 25 साल हो। तो साथियों ये भी गलत है क्योंकि विधान परिषद के लिए उम्र 25 साल नहीं, ये 30 साल की जरूरत पड़ती है। जैसे लोकसभा हो गया और राज्यसभा हो गया, उसी तरह से यह विधानसभा होती है और विधान परिषद होती है। तो ये जो ये निम्न सदन है इसमें 25 साल जरूरत पड़ती है कम से कम, और ये जो उच्च सदन है इसमें साथियों 30 साल जरूरत पड़ती है। तो इसका आपका उत्तर हो जाना चाहिए जो ये 39 वाला है, ये सी, विधान परिषद सदस्य पात्र के लिए अनिवार्य कोई व्यक्ति भारत का नागरिक हो और उसकी उम्र 25 साल हो गई हो। तो साथियों यहाँ पर कुछ फॉल्ट लग रहा है हमें, ये 39 का ये सी तो ए होना चाहिए या सी होना चाहिए। तो साथियों कोई भी सही नहीं होगा। हमें लगता है कि अच्छा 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 गलत, वो सॉरी मैं कंफ्यूज हो गया, मैं एकदम सही बताया लेकिन मैं यहाँ गलत हो गया, मैं सोचा सही, देखो मैं भी गलत हो गया। मैं हमेशा बताता हूँ, मैं खुद यहाँ अगर मार्किंग नहीं किया तो गलत हो जाओगे। हर बार देखो मैं मार्किंग कर लेता था तो नहीं कंफ्यूज होता, इस बार मार्किंग नहीं किया था इसीलिए कह रहा हूँ सही क्या है। तो ये दोनों बातें गलत हैं, तो इसका मतलब कह रहा है गलत कौन है, तो दोनों के दोनों गलत हैं, बी वाला हो जाएगा आपका।
तो 39 का आपका सी हो जाएगा, यानी दोनों गलत है, बी। तो हम लोग चलते हैं आगे, देखते हैं क्या है हमारा। तो 40 में देखते हैं साथियों क्या है हमारा। एक अच्छा प्रश्न है फैक्चुअल का, यहाँ भी देखो गलत पूछ रहा है, कौन सा गलत है। तो साथियों दिल्ली में केवल कह रहा है 50 निर्वाचित विधानसभा सीटें हैं। निर्वाचित मतलब जितने पर चुनाव होता है, 50 नहीं साथियों 70 है, तो ये बात आपकी गलत हो गई। पुदुच्चेरी में कह रहा है 40 है, 40 नहीं अभी मैंने बताया 30 होती है, तो ये भी गलत हो गई। तो गलत पूछा है कौन सा गलत है, तो दोनों गलत है, 140 का सी हो जाएगा। आगे देखा जाए 141 में, तो अनुच्छेद 22 के संदर्भ में क्या सही नहीं है। तो साथियों अनुच्छेद 22 से संबंध जानते हैं, इसमें बिना कारण बताए किसी व्यक्ति को हिरासत में नहीं रखा जाएगा, जी ये बात सही है। गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार व्यक्ति को हिरासत में रखे, यानी जो इसको गिरफ्तार किया गया है, जिसको हिरासत में रखा गया है, प्रत्येक व्यक्ति चाहे वो शत्रु हो, शत्रु देश का हो या निकटतम मजिस्ट्रेट के समक्ष उसको जो है पेश किया जाएगा। तो साथियों ये बात गलत हो गई, हालांकि 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के पास पेश किया जाना चाहिए, लेकिन अगर शत्रु देश का हो तो उसके लिए यह फोर्सेबल नहीं होता है। तो ये बातें आपकी गलत हो गई। तो यहाँ पर ये जो बातें हैं ये बी वाला आपका गलत हो गया, तो यही बी ही आपका उत्तर होगा क्योंकि यही सही नहीं है, बाकी सब सही है। आगे देखें हम लोग 41 42 में, भारत में व्यक्तिगत अधिकार यानी पर्सनालिटी राइट्स संदर्भ में दो कथन हैं, दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर दीजिए। देश में व्यक्तिगत अधिकार या उसके संरक्षण का कोई भी कानून में स्पष्ट रूप से उल्लेख नहीं किया गया है। तो यह साथियों पर्सनालिटी राइट्स क्या है, व्यक्तिगत जो अधिकार है उसके बारे में कोई स्पष्ट रूप से सरकार ने उल्लेख नहीं किया कि हाँ यही है व्यक्तिगत अधिकार। तो ये बात बिल्कुल सही है, अपना 142 का ये बात सही है। तो आगे देखें, अनुच्छेद 21 के अंतर्गत व्यक्तिगत अधिकार की न्यायिक व्याख्या की गई है। तो साथियों यस, व्यक्तिगत अधिकार के बारे में एक न्याय की जो व्याख्या है वो तो किया गया है। तो जैसे मतलब कि कोई किसी को प्राइवेसी का अधिकार हो गया, ये सब मामले जो होते हैं, और स्वच्छ पर्यावरण, स्वच्छ हवा, ये सब जैसे हो गया, तो यहाँ उत्तर सी हो जाएगा आपका 42 का सी।
43 में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है यहाँ पर कह रहे हैं कि 143 में, तो यहाँ पर क्या है, हेट स्पीच को भारत सरकार कानून में परिभाषित नहीं किया गया है अच्छे से, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। और यहाँ जो दूसरा वाला है हमारा, इसमें कह रहा है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर युक्ति युक्त निर्बंधन प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दे दिया गया तो आप कुछ भी बोल देंगे, तो वहाँ पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। तो ये दोनों बातें यहाँ सही है, उत्तर आपका सी हो जाएगा, 143 का सी। अगर हम लोग आगे देखते हैं 44 वाले में, तो यहाँ क्या कर रहे हैं, भारतीय संविधान की अनुसूचियों के संदर्भ में यहाँ आपको जो कौन सा सही नहीं है इसके बारे में हमें बताना है। तो कौन सा सही नहीं है इसके बारे में हमें बताना है। तो देखें पहला ही गलत दे दिया है, कौन सा कह रहा है यानी कौन सा सही नहीं है, जो गलत है उसमें हमें बताना है। तो जो गलत है साथियों यही पहला वाला गलत है, क्योंकि 9वीं अनुसूची कह रहा है पूर्ण रूप से न्यायिक समीक्षा से बाहर रखा गया। तो मैंने पहले बताया था जो केशवानंद केस के पहले है उसको न्यायिक समीक्षा से बाहर रखा गया, जो उसके बाद वाला जो केस है तो 1973 के बाद उसको न्यायिक समीक्षा से बाहर नहीं रखा गया है, उसमें न्यायिक समीक्षा हो सकती है। तो यही वाला गलत है और बाकी सब सही है। 10वीं अनुसूची दल बदल कानून संबंधित है, चौथी अनुसूची राज्य के राज्यसभा सीटों संबंधित है, और 7वीं तो सर्वाधिक विषय मतलब केंद्र सरकार को दिए गए हैं, यानी संघ सूची की बात कर रहा है। अब हम देख लें 45 में, तो यहाँ पर संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे और राज्य की सरकार की संवैधानिक उपबंधों के अनुसार चलाया जाना सुनिश्चित करे। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो साथियों 55 में कहा गया है, क्योंकि 352 तो राष्ट्रीय आपातकाल से है और 360 तो ये वित्तीय आपातकाल से है, और यही डी वाला आपका उत्तर होगा जो यहाँ मार्किंग नहीं हो पा रहा है लेकिन डी है। आगे देखें 46 में, तो 46 में सिंपल सा प्रश्न है यहाँ पर एक, दल बदल से संबंधित 10वीं अनुसूची की संविधान संशोधन के तहत लाई गई थी। तो साथियों 1985 में लाई गई थी यह 52वां संविधान संशोधन के तहत, कि क्योंकि एक नेता जो है इस पार्टी में चुना गया तो उस पार्टी में कूद गया तो उसकी सरकार बना दिया, वहां से 10 लोग भाग के आए यहाँ तो यहाँ सरकार बन गई। ये दल बदल जो मेघा कूद है उसको रोकने के लिए बुलाया गया था 52वां संविधान संशोधन 1985 में। तो 47 में क्या है, अध्यादेश के संदर्भ में बात कर रहा है यहाँ, अध्यादेश के संदर्भ में कौन सा यहाँ सत्य है, तो यानी जो सही है उसे ही हमें यहाँ पर बताना होगा। तो जैसे हम लोग यहाँ पर देखें अध्यादेश अस्थायी प्रकृति के होते हैं, तो साथियों अस्थायी प्रकृति के नहीं होते हैं, वे एक लिमिटेड एक थोड़े से समय के लिए आते हैं, 6 महीने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये हो गया, ये तो गलत हो गया। अध्यादेश सदन के अगले सत्र से शुरू होने की तिथि से 6 सप्ताह तक ही वैध रहते हैं, तो यस यही बात सही है, विकल्प नंबर बी आपका यही सही है अध्यादेश के बारे में। तो और देखें हम लोग 48 में, तो यहाँ 48वें वाले में क्या है, संसदीय सचिवालय के संदर्भ में यहाँ पर हमें दो कथन दिए गए हैं और इन्हीं दोनों में से हम लोग जो है पढ़कर बताएंगे कि हमारा कौन सा यहाँ पर सही है। अब देखते हैं हम लोग यहाँ पर दोनों सदनों के महासचिव पद का भारत सरकार कैबिनेट सचिव के समकक्ष है। तो ये बातें साथियों यहाँ पर जो लिखा है इसमें जो है कुछ दूसरा अच्छा देखते हैं हम लोग। संविधान प्रावधानों के तहत संसद के दोनों सदनों के लिए सम्मिलित पदों का सृजन करना, यानी हमें संसदीय सचिवालय के संदर्भ में जो दोनों बातें लिखी गई है, तो इसमें साथियों इसमें दोनों सही होना चाहिए, ये भी सही है और ये भी, तो हमारा उत्तर सही पूछ रहा है तो दोनों सही हैं, डी हो जाएगा। 49 में तो कह रहा है पंचायती राज से संबंधित कौन सा सबसे अंत में गठित की गई थी, तो सबसे अंत में कौन गठित की गई थी, पंचायती राज जो समितियां हैं कुछ दिया है, तो सबसे अंत में कौन गठित की गई थी। तो पहले इसका मैं डेट आपको बता दूं, हालांकि मैं बताया था 1900 ये अशोक राय मेहता जो है, ये बलवंत राय मेहता आप लोग को मालूम है, ये 1957 में गठित की गई थी। इसके 20 साल बाद जो है ये गठित किया गया था यहाँ पर आपका ये अशोक मेहता 1977 में, और थुंगन समिति 1988 में ये किया गया था, हरलाल सिंह बरखा 1990 में, और ये हनुमंत राव ये 1983 में। तो यहाँ पर सबसे अंत में कौन गठित की गई थी साथियों, तो ये हरलाल सिंह खर्रा वाली, डी हो जाएगा आपका। 50 में तो अनुच्छेद 243 के संबंध में कौन सा भाग पंचायतों की शक्तियां, अधिकार और जिम्मेदारियां निर्धारित करता है, तो ये सब मामला पंचायतों के लिए है, कौन करता है, तो अनुच्छेद 243 जी, तो जी से ग्राम, जी से वही समझ लीजिएगा ट्रिक के रूप में, तो बी हो जाएगा। तो साथियों हम लोगों ने यहाँ पर आज की अपनी जो इंडियन पॉलिटी की टेस्ट सीरीज है इसके 150 क्वेश्चन हमने पूरा किया। हालांकि साथियों लाइट नहीं थी, बहुत प्रॉब्लम हुआ इसको पूरा करने में। तो चले हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।